नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। और हम आपको बताएंगे कि जो भूख है, भूख भूख हमसे क्या-क्या करा सकती है। भूख से आप हम सब परिचित हैं। जब हम उपवास रखते हैं तो हमें पता है कि भूख क्या होता है। दूसरी बात कि हमारे जो विद्वान लोग हैं उन्होंने भूख के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई हैं। अब ये जो भूख है वो भी कई प्रकार के होते हैं और ये सिर्फ खाने से रिलेटेड है। जैसे पेट की भूख, आंखों की भूख, आवाज वाली भूख, खुशबू वाली भूख, और ये सारे एक तरह के भूख हैं। आधी रात की भूख, कभी-कभी आपको आधी रात की भी भूख लगती है। और एक होता है बार-बार खाने वाली भूख। हम सारे भूख की बात कर रहे हैं, पर अल्टीमेटली ये भूख हमसे क्या करवाती है? आपने अक्सर सुना होगा कि भूख इंसान से कुछ भी करा देती है और पेट भरने के लिए इंसान जीवन में इतना संघर्ष करता है, ये आपने देखा होगा। कोरोना जब भी हुआ तो आपने देखा होगा, पूरे देश की आपने हालत देखी होगी। कई बार आपने देखा होगा कि भूख लगने पर लोगों की अलग-अलग प्रतिक्रिया होती है, जिसको लेकर अभी हाल में बहुत बड़े रिसर्च हुए हैं। भूख लगने से लोगों के व्यवहार बदल जाते हैं। भूख के लक्षणों और उसके प्रति लोगों की धारणाओं का मूल्यांकन करने के लिए बहुत लंबी चौड़ी सर्वे की गई है। पर एनीवेज, इस वीडियो में हम जो आपको बताने जा रहे हैं वो भूख से रिलेटेड है, पर कहीं ना कहीं उसमें एक सत्य छिपा हुआ है, एक गहराई छिपी हुई है। अभी जैसे हम पेट की भूख की बात कर रहे हैं, ये सबसे ज़्यादा सामान्य और महत्वपूर्ण प्रकार की भूख है। इसमें अगर आपको भूख का एहसास नहीं भी होता है तो आपका बॉडी क्लॉक समय के अनुसार आपको बताती है कि कब ब्रेकफास्ट करना है, कब लंच करना है, कब डिनर करना है। उसके बाद एक आंखों की भूख होती है। जैसे कि, अ, आप कहीं से जा रहे हैं, आपने बहुत अच्छा खाना रोड पे बनते हुए देखा या किसी के घर में देखा या अपने ही घर में आपने देखा या अपने होटल में देखा और आप खाने का इंतज़ार कर रहे हो, तो फिर आपका जो ध्यान है नहीं चाहते हुए भी उस तरफ जाएगा, वो खाना आपको आकर्षित करेगा। और अगर आपका ध्यान आपके आसपास मौजूद खाने की तरफ जाता है और अपने ऊपर कंट्रोल करके आप अपनी इस आदत से बच सकते हैं, आप बच सकते हो इससे। फिर ये आवाज़ वाली भूख, आवाज़ मतलब आपको भूख लगी है और कोई चिप्स खा रहा है, क्रंची खा रहा है, और उसके चबाने की आवाज़ आ रही है। तो इस भूख को साउंड Hunger यानी कि आवाज़ वाली भूख कहते हैं। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप अपना ध्यान किसी दूसरी काम में लगाने की कोशिश करें तो वहाँ पे आप इस भूख से बच सकते हैं। भूख लगने पर लोगों के मूड अलग हो जाते हैं, गुस्सा और चिड़चिड़ाहट के साथ झुंझलाहट होने लगती है। ये सब इंडिविजुअल बातें हैं, लोगों लोगों पर डिपेंड भी करता है। भूख होने के दौरान भूखे व्यक्ति के बिहेवियर में बदलाव होने लगते हैं। सर्वे के अंतर्गत लोगों ने यह भी माना कि वे अजीब और अप्रत्याशित तरीके से बिहेव करने लग जाते हैं। आपको गुस्सा आएगा, चिड़चिड़ापन हो जाएगा। और भूख लगने पर कई लोगों का क्या होता है कि उनका दिमाग उन्हें कई चीज़ों को करने के लिए निर्देश देने लगता है। भूख के चलते कई बार सारे निर्देश पाकर वे आखिरकार भ्रमित हो जाते हैं और साथ में उदास भी हो जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं जब बिहेवियर चेंज होगा तो इंसान क्या-क्या कर सकता है। एक होती है खुशबू वाली भूख। भारतीय खाने में लगने वाले तड़के के सुगंध से किसी को भी भूख लग सकती है। सुगंध से लगने वाले भूख को नियंत्रण में रखना बेहद मुश्किल हो जाता है और इसे कंट्रोल में रखने की कोशिश करें तो जब भी खाना खाएं तो पहले उसकी अच्छी सुगंध ले लीजिए। कभी-कभी रात को लोगों को भूख लगती है और कभी-कभी लोगों को बार-बार भूख लगती है, तो ये एक आदत हो जाता है। अब हम मेन मुद्दे पे आते हैं कि भूख हमसे क्या-क्या करवा सकती है। हम जो भी कार्य करते हैं इस दुनिया में, जो भी हम अपने कर्म करते हैं, वो हमारे भूख से रिलेटेड है। हम क्यों काम करते हैं? क्योंकि हमें खाना चाहिए। जब खाना मिल जाता है, जब इंसान थोड़ा सा ज़्यादा पैसा कमाने लगता है तो फिर वो थोड़ी सी लग्जरी लाइफ जीने लगता है। फिर भी अंततोगत्वा वो सोचता अपने पेट के भूख के बारे में ही है। आज अगर वो सिर्फ दाल चावल खा रहा है, पैसा कमाएगा तो उसके बाद सब्जी का एडिशन होगा, उसके बाद थोड़ा सा और पैसा कमाएगा तो कुछ और चीज़ों के साथ खाना शुरू करेगा। <laughs> ड्राई फ्रूट के ड्राई फ्रूट इंक्लूड हो जाएंगे, फल इंक्लूड हो जाएंगे। तो वो डिपेंड करता है हम कितना पैसा कमा रहे हैं, उससे डिपेंड हो जाता है। पर जिसके पास नहीं है, भूख लोग को, आदमी को हाथ फैलाने पे मजबूर कर देता है। ज़्यादा करप्ट है तो फिर वो चोरी चकारी भी कर सकता है। भूख हमसे करवा सकता है ये। भूख किसी की जान भी लेने पर उकसा सकता है जब आदमी ज़्यादा भूखा हो तो, क्योंकि बिहेवियर में बदलाव होगा। भूख लगेगी तो बिहेवियर में बदलाव होगा, डिप्रेशन होगा, गुस्सा होगा, गुस्से की हालत में कुछ भी कर सकता है।
अप्रत्याशित तरीके से लोग बिहेव करने लगते हैं। उन्हें कई चीज़ों को करने के लिए निर्देश देता है कौन? हमारा दिमाग। और हम अपने दिमाग को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। वहाँ पे हमारा जो दिल होता है, दिल से हम नहीं काम करते, हम अपने दिमाग से काम करते हैं और दिमाग को काम करने के लिए ये भूख उन्हें उकसाता है। तो फिर हमारा दिमाग भ्रमित होता है। हमें लगता है कि बस हमें वो करना है, हमें अपने पेट की आग बुझानी है। हालांकि लोग जैसे पॉकेट मारी हो गई या बहुत सारे ऐसे काम जो कि कानूनन जुर्म होता है, वो काम नहीं कर पाते हैं। आदमी कोई पॉकेट मार या चोर या उचक्का या चोरी डकैती नहीं करना चाहता है, वो काम करना चाहता है। जब काम नहीं मिलता है तो उन्हें ये करना पड़ता है। ये उनका कोई प्रोफेशन नहीं है, पर एंड क्या है, क्यों करता है वो? खाने के लिए करता है। फ्लैट में रहने वाला आदमी ये काम नहीं करता है। ये काम हमेशा वैसे लोग करते हैं जिन्हें पैसे की ज़रूरत है। कभी-कभी तो क्या होता है, उनकी कुछ बुरे लत होते हैं, उन बुरे लत की वजह से वो करते हैं। पर ज़्यादातर बुरे लत वाले का जो केसेस हैं, वो जो फैक्टर वो सिर्फ टेन परसेंट है कि बुरे लत की वजह से आदमी चोरी डकैती पॉकेटमारी वगैरह करना शुरू कर दे। पर ज़्यादातर जो लोग हैं उस पेट की आग को बुझाने के लिए करते हैं, अपने भूख को ख़त्म करने के लिए करते हैं। तो मेरे ख्याल से आप समझ ही गए होंगे कि भूख हमसे क्या-क्या करवा सकती है। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।